वेल्कम बैक फ्रेंड्स हमने लास्ट डिडूप चेक्स वाली टॉपिक्स को अपने खतम कर लिया है तो अभी हम एक स्टेप फर्दर मूव करते हैं अपने अजेस्मेंट पार्ट के उपर जिसमें अभी हम सीरीज ऑफ लेक्चर बनाएंगे बैंक स्टेट्मेंट अनैल्सिस के उपर तो फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ क्लीर कर दो कि जब भी आप किसी लोन प्रफॉसल को सब्सक्रों करते हैं चूंत्żyć है करते हैं तो जो बैंकिंग अनैलिसिस पार्ट है वह आप लगा लो कि उस प्रफॉसल मैं डं मैंट किसी प्रफॉसल की अनियृट एक ब् तो इस NLC से आपको actual position client की realize होगी actual position realize होगी कि client किस direction में काम कर रहा है किस direction में नहीं जो financials है client के financials है client के वो जूट बोल सकते हैं वो हो सकता है कि made up हो financials पर जो bank statements है client की जो bank statements है वो कभी भी आप से जूट नहीं बोलेगी वो आपसे जूट नहीं बोल सकती क्लाइंट के बिजनस के बारे में आप bank statement को study करेंगे आपको समझे में आ जाएगा कि क्लाइंट किस direction में business कर रहा है या नहीं कर रहा है तो जब भी कुछ एक basic level का पॉइंट आपको बता दू bank statements के अंदर कि जब भी client आपको bank statement दे तो आप ये ensure रखेगा कि जो bank statement का page है उसके उपर bank का नाम लिखा आ रहा हो कि कौन से bank की statement है मैंने कई बार circumstances अपने practical life में ऐसे देखे हैं कि statement आई है वो formatting कुछ इस तरह से होती है download कुछ इस तरह से की होता है कि वो उपर bank का नाम ही नहीं reflect कर रहा होता तो वो तो एक आपका audit का part हो गया ना कि आपको क्या पता कि कौन से bank की statement है account number reflect हो client का जरूरी है bank statement की उपर जब भी शुरुआत करें तो check करें कि bank का नाम आ रहा है account number आ रहा है आपके borrower का नाम आ रहा है आपके borrower का जो name है वो जरूर चेक करें उसको अपने जो भी आपके पास GST certificate आया है जो भी GST certificate आया है जो भी उसकी balance sheet पे उपर borrower का नाम है उसके साथ उसको एक बार से tally जरूर करें कि वो exactly आपका tally करना होना चाहिए address जरूर tally करें कि borrower का जो bank statement के उपर address आ रहा है वो correct है वो बलब कोई different address आ रहा है तो question कीजिए borrower से कि आपका GST के अंदर ये address है बट आपके जो bank statement आया है हमारे पास तो आपके bank ने आपका ये address register कर रख रहा है तो उसमें फरक क्यों है दोनों address different क्यों है तो rest of the thing की जो bank statement आई है उसमें account का type क्या है account का type क्या है I mean to say की current account है limit account है कोई ये किस तरह का मलब किस तरह का account है वो चीज़ आप चेक कीज़े account type वहाँ पे चेक कीज़े last account open date कई बर आ रही होती है वहाँ पे account open date या limit amount वहाँ पे आ रही होती है कि account में कितनी रुपए की limit दे रखी है वो limit amount चेक कर लें उसको अपने client में जो detail दी थी कि मेरी limit इतनी की चल रही है उसके सथ टैली कर लें account type में कई बर OD, CC, packing credit, current account, OD against FD different different तरह के account वो आप ज़रूर read करके देखे कि आपको पता लगी कि कौन से type का account आपको submit किया गया तो यह तो basic level की चीज है कि जब भी आप bank statement पकड़ें तो यह चीजों को तो पहले ऐसे ही पांच मिनट में ज़रूर मार लें उसके बाद अपना banking का analysis करना start करें तो जो bank statements अपने आपके पास आएंगी वो different different तरह की bank statements आ सकती है जैसे कि एक cash credit account होता है cash credit अगर client ने वेलिकर रखता है तो वो account आपके सामने आ सकता है overdraft अगर उसने OD account ले रखता है तो वो आ सकता है drop line overdraft आ सकता है current account आ सकता है यह saving account भी आ सकता है जब हम कोई अगर lap department या कोई salary based जैसे किसी की income पे हम case बना रहे हैं मलब working capital department में नहीं other departments की बात कर रहा हूं saving accounts भी वहाँ पे आ सकता है इसके इलावा कुछ accounts मेरे mind में और आ रहे हैं जैसे कि आपके पास packing credit का account आ सकता है आपके साथ आ सकता है अनेल्सिस के लिए आपके पास तो different different accounts के different features है packing credit account अलग तरह से operate करता है दो तरीके हैं उसको operate करने के cash credit account में कुछ चीजें additional देखनी पड़ेंगी overdraft में कुछ चीजें धियान में रखनी पड़ेंगी drop line overdraft में ऐसी separate है current accounting most common type of criteria saving account कुछ different तरीके से चल लेगा analysis उसका तो हर एक जो account है account wise कुछ features एक दो features भी बात कर रहा हूँ एक दो features अलग रहेंगे तो वो account specific हम differently cover कर लेंगे कि हर एक account में अलग-लग features क्या है बट अपना जो focus area है कि जो core area है कि जो हर एक account में mostly common है उनके उपर हमने discussion करना है उनके उपर हमने focus करना है तो देखिए जो banking analysis का topic है वो मैं आपको एक lecture के अंदर नहीं समझाओंगा क्योंकि ये इसके साथ justice नहीं होगा इस topic के साथ one of the most important चीज है आपके credit analysis के बाट में तो मैं इसके अंदर अराम से time लोगा इसको समझाने में तो आज मैंने कुछ common points drawdown किये हैं इसके इलावा जैसे जैसे time बित्तेगा मैं और भी points जो मैंने practically 7-8 साल में देखी हैं कि अच्छा ये भी चेकर लेना चाहिए था banking में या ये हमने देखा नहीं ये हमसे miss out हो गया अगर ये देख लेते तो ऐसे होता आज मैंने कुछ common points drawdown किये हैं तो मैं सारे नहीं समझाने वाला इसके उपर तो मैं पूरा खुला टाइम लगाने वालों चर्टनिंग और credit submissions के उपर ताकि अच्छे से आपको समझे लगे आज मैं इन तीनों topics के उपर focus करना चाहूंगा आज मैं इन तीनों topics के उपर focus करूंगा EMI repayments in banking EMI repayments electricity bill payments and check bouncing इन तीन topics ये सब bank statements में common है except for packing credit क्योंकि packing credit का operation ही बिल्कुल different तरीके से होता है तो इन तीनों का जो इस statement में देखिए इस statement में देखिए या इस में देखिए इस में देखिए इस में देखिए इस में देखिए तो ये common criteria है हर एक statement के लिए correct तो आइए start करते हैं इन चीज़ों को कि जो bank statement में अपने चेक करनी है सबसे पहले है EMI repayments EMI repayments एक और चीज जैसे मैंने आपको पिछले वीडियोस जैसे मैंने कई सारे वीडियोस बनाए हैं उन वीडियोस के अंदर मैंने आपको लाइव साइट का पोर्टल का सनेफ शॉर्ट कुछ भी चीज़ें आपको शो करवाई है लाइव अपना यहां पर तो bank statement analysis के अंदर मैं आपको यह help नहीं कर पाऊंगा reason being कि एक sensitive matter है अगर किसी client की bank statement मेरे पास offline तो available ही नहीं सब कुछ online available है मेरे पास on record available है अपने system में तो वो शेयर करना एक leakage of information है clients की critical information का तो यह सब चीज़े मैं आपके साथ board पर ही discuss करूँगा यहीं पर discuss करूँगा आपको जो भी queries हो आप जो भी इंस्टॉल्मेंट्स की किश्ट जा रही है यह basically term loans की EMI होती है है तो term loans कोई भी हो सकते हैं आपता auto loan हो सकता है Housing loan हो सकता है Unsecured Business loan हो सकता है Lab हो सकता है Loan Against Property आपका Machinery Term Loan हो सकता है आपका Building Term Loan हो सकता है आपका Normal Working Capital Term Loan हो सकता है GCL हो सकता है यानि कि Government ने जो Community Time पे लोन दी यह ते GCL हो सकता है इस तरह से Multiple Loans हो सकते हैं जिनकी EMIs जा रही होंगी Bank Statement के अंदर तो आपको इसमें अब आप पूछेंगे कि समझने वाला Point का है इसके अंदर आप बोलेंगे कि सर यह तो Common सी बात है समझने की क्या कोमन है कि बस सब EMIs जो है सब जो EMIs है वो Timely जा रही हो सबसे इंपॉर्टन और सबसे में बात है तो इसमें कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा जब भी आप बैंक स्टेटमेंट का अनेलसिस करें आज कल तो बैंक स्टेटमेंट का एक्सल शीट में हो जाता है उसके बार मैं आपको समझाओंगो उसको परफेंस का एक कंपनी का कॉंसेप्ट बोलते हैं उसके बार मैं समझाओंगा आपको बट अभी आप सींपल लिकना समझें कि आपके पास एक क्लान से मिलेगी है यह मिलेगी फ्रस्टाऊर्स की कलाइंट खुद समिट करदे क्लाइंट समझाओं बटा दे कि यंद्म टीट 85wieb recompiz शीट में उसके कौन-कौन से लोंज आ रहे हैं चाहिए वो उसने कहीं पर भी लाइबिल्टी साइट में दिखा रखे हूं फॉर्थ और सबसे अच्छा सोर्स सिब्ल जो बॉर्वर का इंडिविजुल सिब्ल है इंडिविजुल सिब्ल है जा कॉर्परेट सिब्ल है यानि कि कमर्शिल सिब्ल है उसके अंदर लोंज की डिटेल्स चेक कीजिए और एक एक्सल शीट बना लीजिए कि यह लोंज आ रहे हैं सिब्ल के अंदर ठीक है तो यह सारी इंफर्मेशन आपको होगी तो आप यह मैं चेक करना शुरू करेंगे उसके क्लाइंट की बैंक स्टेट् मथ जा रही है तो आपको क्या चेक करना है कि फर्स्ट फेबरी मन्थ वो टाइम पर जा रही है या नहीं जा रही है अब मैंन सब्सक्राइण को मिला आप जक करका दो करद म drawnब साथ्य जा ड़ीजिया की उसकुर्ण का सेकेंट को यह पूलीटे तो नहीं था कि रुप तो फिर आप यह नहीं बोलेंगा ना कि उसने एक दिन से डिले किया EMI को यह चीज प्रक्टिकली मेरे साथ भी हुई है तो आप भी इस चीज को क्रॉस चेक ज़रूर कीजिए क्यों को पब्लिक हो लिडे तो नहीं था एक तारीक को करक्ट दूसर कई बड़नीर आसा होते हैं कि यह Ben चेक करते करते में आपको कोई B बीच में मिलती नहीं है már यह सेप्तंबर मथ की में आपको मिली नहीं लूच से वापिस से आपको मिल गई कि तो सब कैश में डिपोजिट क्यों कर वह बोलेगा कोई भी भान लगाएगा कि हाँ वह गया था तो वहां पर वहां पर मैंने जमा करवा दिया वहां पर आप जुरूर एक पर चीज चेक कर लिए कर लीजिएगा कि फर्स्ट अफ सेप्टम्बर को उसके पास सफिशेंट यह नहीं कि अगर एक सप्टम्बर को EMI जाती है तो आप 31 अगस्ट उससे पिछले दिन क्या क्लोजिंग बैलेंस देखेंगे कि जब 31 अगस्ट का दिन खतम हुआ क्योंकि 1st को सुबह EMI जा नहीं थी तो 31 अगस्ट को जब दिन खतम हुआ तो उसके पास सफिशेंट बैलेंस था यह नहीं था उस EMI को रिपे करने के लिए अगर उसके पास sufficient balance 31st August को नहीं था तो that means उस समय कोई bouncing हुई है EMI की तो उसकी वज़य से उसको बाद में उसको cash deposit करवाके जमा करवाना पड़ा EMI को तो आप इसका record देने के लिए उससे cash deposit की receipt भी ले सकते हैं या EMI deposit की receipt on record ले सकते हैं कि सर सेप्टेंबर मंत की आपकी EMI हमें नहीं मिली तो आप किरफगर के हमें उसको proof दीजिए कि आपने जमा करवाई है यह कोई overdue EMI नहीं है यह ऐसा नहीं हो कि वो EMI अभी तक pending चल रही हो ठीक है तो उसका proof जुरूर लीजिए या अगर यह proof नहीं मिल रहा तो client से statement of account सेप्टेंबर मंत की करेक्ट तो यह point हो गया EMI के अंदर दूसरा आपको point ध्यान में रख रहा है कि जो EMI आपको मिल रही है कि फरम का account है कोई भी हो चाहे current account है या कोई भी है लेकिन बोर्वर का account है वालब फरम का unit entity का account है आपने देखा उसमें से housing loan की repayment जा रही है हाउसिंग लोन की repayment फरम के account से जा रही है अब आपके माइंड में कोशन के आएगा मेरे माइंड में ये कोशन आता है कि हाउसिंग लोन उसका individual का लोन है उसका फरम का लोन वो नहीं है हाउसिंग लोन तो अगर हाउसिंग लोन की repayment की obligation जो owner होता है उसकी personal होती है उसकी खुद की होती है responsibility उसको उसके saving count में से पे करना होता है ना कि फरम के account से अगर फरम के account से owner अपनी personal obligation पे करता है परसनल obligation पे करता है तो वो उसकी capital withdrawal माने जाती है तो उसकी capital withdrawal माने जाती है जनरल रूल है यह तो जनरल accounting रूल है कि अगर personal obligations को हम फरम के account से पे करें तो एक तरह से हमने अपनी capital फरम से वापिस निकाल ली तो भाई अगर इस तरह की repayments हो रही है तो आप यह चीज जूर चे जीए कि वो उसकी अगर यह चीज है तो उसका उसकी capital पर impact पड़ेगा तो जो आपकी capital अगर उसकी आप books में एक करोण रुपए की देख रहे हैं और माल दीजिए उसकी housing loan की अबही दो लाख रुपे महीना है तो साल की अबही 24 लाख हो गई तो उसकी capital जो है वो धीरे धी शेतर लाख हो जाएगी देन 52 लाख हो जाएगी अगले साल देन सिमिलरली वो 28 लाख हो जाएगी तो capital उसकी business की year on year basis पे every year कम होते जाएगी तो जो इससे क्या फर्क पड़ेगा इससे आपकी जो ratios हैं जो जैसे आपकी leverage ratio हो गई जो मैं आपको separately समझा चुका हूं गेरिंग ratios होगे ही यह सब आपकी ratios खराब होती जाएगी यह सब आपकी ratios खराब होती जाएगी एक दूसरा scenario लगा लिजिए second scenario इसी case में second scenario second scenario क्या होता है कि कई बर proprietorship concern के case में सिर्फ proprietorship के case में होता है proprietorship concern के case में usually कई बर ऐसा होता है कि जो balance sheet होती है client की जो balance sheet होती है उसने liability site पे यहाँ पे housing loan दिखा दिया होता है हाउसिंग लोन यहीं पर reflect कर देता है और उसके सामने यहाँ पे asset site पे residential property भी दिखा देता है residential property भी दिखा देता है अब अगर इसने residential property भी अपनी balance sheet में डाल दी और housing loan भी अपनी balance sheet में डाल दिया तो अब अगर फर्म के account से housing loan की repayment हो रही है तो then जो housing loan की repayment से capital कम नहीं हो आई इधर से जो ऊपर capital इसकी उसमें से withdrawal नहीं डलेगा क्यों नहीं डलेगा क्योंकि इधर residential property भी reflect कर रखी है asset site पे और housing loan separately आ रहा है liability side पे पर एक concept मैंने आपको जब CMA data में आपको समझा रहा था तब मैंने आपको समझाया था एक concept कि अगर client की personal residential property books में आ रही हो तो उसको आप हमेशा capital में से minus करके चलेंगे capital में से reduce कर देंगे residential property को क्योंकि वो residential property business purpose के लिए used नहीं है वो आपकी fake capital का infusion है जिसका कोई business में use ही नहीं है तो ठीक है तो ultimately आपकी capital तो reduced होके ही दिखने वाली है बट उसको separately आपको consider करने की इस तरह से जुरूरत नहीं है जो मैंने आपको यहाँ पर समझाया यह वाला point ठीक है वो आप simple residential property capital में से all together full less कर दीजे और जो balance capital नजर आएगी वहीं आपकी actual capital होगी business की correct तो यह चीज होगी नेक्स्ट EMI में क्या समझने वाली चीज है EMI repayment में मैंने दो चीज़े देखी है जो freshers है या जो sales team में जो freshers लोग हैं कापी confusion होती है उनको की repayment schedule and statement of account में repayment schedule क्या होता है और statement of account क्या होता है स्टेट्मेंट अपकाउंट को bankers जो है एस वे बोल देते हैं short form में हम as a credit manager कई पर sales वाले को बोलते हैं कि हमें एस एला दो स्टेट्मेंट अफ अपकाउंट लगा ला दो इस लोन का कोई भी लोन ओ चाहिए वह वह हमें यह लाके चिपका देता है कि और बाद में बोलता है कि सर आपने मांगा था मैंने देतों दिया भाई उसको difference ही नहीं पता कि दोनों में difference क्या होता है देखें दोनों में difference समझे लिए क्या होता है रीपेइमट शेडियूल जो होता है रीपेइमट शेडियूल यह एक जस्ट शेडियूल है कि आपकी EMIs कब-कब जानी है आपकी EMIs कब-कब जानी है ठीक है यह आपका शेडियूल first EMI से लेके last EMI तक लास्ट EMI तक का details बनाकि देता है कि हर मन्त आपके कितनी EMIs जानी है कितना principle जाना है कितना ब्याज जाना है और balance आपका कितना बजा होगा तो यह एक schedule है, जस्ट ये actual repayment हुई है या नहीं हुई है EMI कि उसका यह proof नहीं होता. Repayment schedule से हमें ये नहीं पता चलता कि उसने EMI समय पर दे दी है या नहीं दे दी है. तो statement of account जो होती है वो चीज होती है जिसमें हमें पता चलता है कि उसने जो अपनी EMI है वो time पे दी है या नहीं दी है तो statement of account क्या होती है जब से loan begin हुआ होता है जब से loan शुरू होता है उससे लेके till date तक की होती है आज तक की statement of account होती है यह future की period की नहीं होती क्योंकि ये तो सारा past data बताती है कि client ने अपनी किष्टें कब-कब कौन-कौन से दिन पेटी है ठीक है ये statement बैंक से निकलती है ये जब loan लिया जाता है तो एक initial level पे repayment schedule bank customer को दे देता है ताकि customer को ये ध्यान में रहे कि मेरे को कब-कब EMI जमा करवानी है ये उसका actual record होता है कि उसने EMIs को time पे जमा करवाया और नहीं करवाया इस statement of account से पता चलता है तो कई बर जब हमें EMIs कई बर क्या होता है कि client के 5 loans दिल रहे हैं तो 4 loans तो हमें bank statement में मिल गए देखिए अब loan की repayment चेक करने के दो रास्ते हैं या तो आप repayment schedule दे दे हमें हर मंत जानी है उस EMI को हम bank statement खोल के client की client की bank statement खोल के जितने time की भी आई है छे मीन या बारा मेंने की उस due date पे दिया गया है जो ए due date यहां पे repayment schedule में mention थी उसी due date पे दिया गया या नहीं दिया गया एक तो यह त्रीक है कि repayment schedule repayment schedule प्लस bank statement का combo अब कई पर क्या होता है कि loan critical होता है और हमारे पास repayment schedule नहीं आया होता और नहीं हमारे पास bank statement में EMI track हो रही है यह हमारे पास repayment schedule आया हुआ है पर उसमें जो EMI mentioned है वो हमें bank statement में trace नहीं हो रही कहीं या उल्टा उपर नीचे जा रही है bank statement में या कभी 2-3 मीने उस bank statement में मिल जती है और client करता है कि 2-3 मीने में मैंने वहाँ पर cash जमा करा दिया जा मैंने किसी और account से जमा करा दिया जिसकी statement आज मुझे मिल दी रही वो मेरे को trace नहीं हो पा रही तो उस scenario में हम statement of account client का generate करवाते हैं statement of account से समझते है कि client ने उसमें तो पूरी detail आजाती है कि इस date को EMI duty और इस date को actually जमा हुई है और कोई bouncing हुई है तो वो bouncing भी वहाँ पर reflect हो जाती है अगर उसकी वज़े से client को कोई penal charges भी पड़े है कोई penalty पड़ी है तो वो भी उस statement of account में पता चल जाती है next चीज मैं आपको EMI repayments में बताना चाहूंगा कि मैंने आपको समझाया कि EMI के loans आपको कहां-कहां से पता चल सकते हैं कहां-कहां से आपको loans की detail मिल सकती है और वो loans को आप bank statement में से उठाके चेक तर लिजे या statement of account में से चेक तर लिजे अब देखे कई बर ऐसे होता है कि loan कहीं पे भी नहीं आ रहा loan is not reported anywhere not even in symbol जी बिल्कुल ये सचा ही है मैंने few circumstances बहुत rare circumstances ऐसे ही देखे हुए है कि loan की reporting है ही नी symbol के अंदर पर loan चल रहा है क्लाइंट का reporting ही नहीं I don't know कि क्यों error वो हुआ क्यों नहीं ठीक है तो इस तरह के circumstances भी देखे हुए है यह कई बर ऐसे होता है कि क्लाइंट ने बहुत recently loan को लिया है अब जैसे जून का मत चल रहा है तो क्लाइंट में माई में कोई अप्रेल एंड में loan ले लिया जिसका मई में मई 22 में ही पहला EMI गया है तो वो अभी civil में तो कहीं आया नहीं होगा नहीं आपकी balance sheet में आया होगा तो हो सकता है इंटेंशनली आपको उसका detail ना दिया हो इंटेंशनली उसका detail आपको submit ना किया गया हो तो यह circumstance तो होई सकता है ठीक है तो उससे कौन-कौन से loan की है आपको as an underwriter उस चीज़ का पता होना चाहिए तभी से तभी आपको hidden loan उसका कोई होगा तो आप उस चीज़ को पकड़ सकते हैं करेक्ट समझेगे आप इस चीज़ को next अब EMI की repayment आपको कैसे पता लगेगी EMI की repayment ज्यादातर EMI आजकल के जमाने में ECS ऐसे करके कुछ narration आती है कि automatic auto mandate दिया गया होता है banks को EMI due date पे काटनेगा तो वो ECS, ACH करके ऐसे entries आ रही हो तो आप चेक कर लीजेगा कि आप वो ज्यादातर EMI के साथ related entry होती है या कई बर EMI word ही लिखा होता है या loan repayment word लिखा होता है loan repayment word लिखा होता है तो उससे आपको पता चल जाएगा कई बर client ने अब कई बर EMI इसको पकड़ना difficult हो जापता है जब client ने checks वेगरा देके EMI पे कर रहा हो checks के थूँ EMI repay कर रहा हो अब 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 कर रहा हो और चेक्स के थूँ EMI repayment कर रहा हो तो उसके उस स्नेरे में थोड़ा सा पकड़ना थोड़ा काफी difficult हो जाता है तो उस स्नेरे में आपको थोड़ा सा विजलेंट रहना पड़ेगा जर्दतर जो EMI होती है most of the EMI most of the EMI first से लेके 10th of the month के बीच में ही जाती है कम ही होती है EMI को 15th of the month 20th of the month या last day of the month लगती है ज्यादा तब 70-80% EMI पहले से दस तारीक तक लिए तो आप जरूर एक बार पहले से 10 तारीक हर महिने की ना जैसे 2-3 महिने अपने सामने रख लिजिए statement खोल लिजिए statement का एक से लेके 10 तारीक के 2-2-3-3 पन्ने अपने सामने रख लिजिए जैसे January, February और March उनके पन्ने अपने सामने रख लिजिए और चेक कर लिजिए थोड़ा सा random sample base पर चेक कीजिए देखें बहुत डिटेल में चेक करेंगे तो आप हस जाएंगे sample basis पर चेक कर लिजिए कोई कोई ऐसी amount तो नहीं है जो बलब 40-50,000, 70,000 पे कोई narration पढ़के ऐसे लग रहा हो कि यार कोई loan की repayments टाइक लग रही है यहां जैसे माली जी 50,515 रपे मलब 5th January को गए 5th February को 50,515 रपे गए 5th March को 50,515 रपे गए इस तरह से कोई entry तो नहीं नज़र आ रही आपको तो इस तरह से अगर कोई entry नज़र आ रही है तो might be possible कि वो loan की repayment ही हो loan की repayment हो तो ऐसा बिल्कुल possible है इस सिनेरियो में क्योंकि मैंने practical life में यह चीज की हुई है और पकड़ा भी हुआ इस तरीक ऐसे चीज को कि just a comparison कि देखके कि कोई kis amount ऐसे लग रहा हो थोड़ी सी amount की जो लग रहा होगी यह सारी transaction से हट के कुछ amount है ऐसे लग रहा है कि हर मीने अच्छा मिन जनवरी में में मिली थी यार फृबरी में मैंने देखा कि फरव्री में भी more similar amount है तो फिर जनवरी में जाकि cross check कि तो हाँ उसमें एक सरकारी बैंक इन्ट्रेस्ट अमौट अलग रिकावर करते हैं और प्रिंसिपल अलग रिकावर करते हैं वह उस स्रेविक में होता है जब आपका principle कम होता जाता है और प्रिंसिपल ऐंट अमों टाइम के साथ वहलब कम होतं जाते है और जो interest लगता है वह balanced principle पर लगता है ठीक है तो interest को और principle को अलग recovery करते हैं तो कई पर ऐसा होता है कि interest हर महीने की 31st को लग रहा है और principal हर महीने की 1st को लग रहा है या बलब 5th को लग रहा है for example तो आपको उसी तरीके से trend चेक करना है अगर कोई bank किस तरह से recovery कर रहा है तो आपको चेक कर जाए कि interest 31st को पे debit हो जाना चाहिए कट जाना चाहिए और principal 5th को कट जाना चाहिए तो उसकी EMI आप इन दोनों का total करके निगाल सकते हैं इन दोनों का total करेंगे तो आपकी EMI mount आपके सामने आ जाएगी तो इस तरह से EMI repayments का आपको bank statement के अंदर ध्यान रखना है सेकंड चीज जो आज आपको समझारी है मैंने वो है electricity bill payments electricity bill payments देखिए काफी important है ये first of all तो ये important है manufacturer concern के लिए manufacturing concern के लिए trader या service entity के लिए भी आप देख सकते हैं बट मैं manufacturing के ओपर थोड़ा ज़्यादा focus करूँगा इस चीज़ का concept क्या है concept क्या है कि manufacturing entities जो अपना मिशीनों से काम चला रही है जिनके उपर electricity का burden पढ़ता है तो उनका electricity का bill payment आपको चेक करना बहुत अच्छा source है उसकी actual चेक कर निकली production आप क्या कीजिए जैसे आपके पास 2000 आज के टाइम पे आपके पास 2021 के financials आ रहे होंगे audited वाले 2021 के audited financials आपके पास आएंगे उसके अंदर manufacturing account होगा और एक profit and loss account होगा उसके अंदर आपका power का यहाँ electricity का खर्चा डला होगा electricity का खर्चा यहाँ माल लीजिए यहाँ पे 24 लाक पर खर्चा डला है और नीचे जो office के खर्चे हैं वहाँ में भी जो office का electricity का खर्चा है वह माल लीजिए amount कोई भी लगा लीजिए आप 12 लाक रुपे लगा लीजिए for ease of calculations 12 लाक रुपे उसका खर्चा डला है जो profit and loss account में डला हुए तो कुल भी लाके आपका 2021 में कितना 36 लाक रुपे का electricity का खर्चा डला हुआ है और 36 लाक को अगर 12 से डिवाइड करेंगे पर मंथ निकाल लेंगे तो 3 लाक रुपेया पर मंथ आपका electricity का average expense है ठीक है जी तो यहाँ पर माल लीजिए उसने जो उस time sales किया था 2021 में उसने वो sales 10 परोड का किया था sales ठीक है आज आपके पास वो client loan के लिए apply करने के लिए आया है तो अभी आज आप 2023 में बैठें तो यूजली अगर आप 12 मीने की bank statement लेते हैं तो आपके पास जो bank statement आईगी क्लाइट की वो एक एक जून 2021 से लेके 31 माई 2022 तक की bank statement आईगी इस पिरेट की bank statement आपके पास आईगी क्लाइट की analysis करने के लिए 12 महीने की तो आपको चेक करना है कि इन 12 महीनों में क्लाइट ने कितना sales किया sales कितना चीप किया for example क्लाइट ने यहाँ पे sales किया है 15 क्रोड रुपे का 15 क्रोड रुपे का sales किया तो अब आपको उसकी bank statement खोल लिए bank statements खोल लिए और उसमें से उसके month wise electricity bills की payment देखनी है कि हर महीने उसने electricity का बिजली का कितना बिल जमा गरवाया आप उससे बिल की copy भी ले सकते हैं अपर अगर आप documentation ज्यादा लेने से बचना चाते हैं क्योंकि क्योंकि क्यों टाइबर क्लाइट हो जाते हैं तो electricity की बिल की payment आप बैंक statement में से चेक कीजिए तो आप माले यह चेक कर रहे हैं आप हर बारा महीने का अपने बिल पेडमेंट चेक किया तो बारा महीने का पेडमेंट आपका निकल के आया ओना आन एवरेज तीन लाक रुपए महीना तो आप खुद as a vigilant candidate मुझे बठाइए कि इसमें कोई client से question करने वाला बनता है यह नहीं बनता है देखें 10 क्रोड की sale पे भी वो तीन लाक रुपए महीना बिल दे रहा था अब 15 क्रोड की sale कर गया तब भी तीन लाक रुपए महीना बिल दे रहा है तो यह मलब तो फिर 15 क्रोड की sales कैसे हो लिया और बाहर से बेच दिया तो यह तो ट्रेडिंग सेल तो बढ़ानी किसी के लिए भी ज्यादा डिफिकल्ट ही नहीं ठीक है यानि कि उसने अपनी production तो की नहीं जादा तो ज्यादा working capital तो investment उसने की नहीं बाहर से लेके बाहर से बेच दिया और आपसे अब 15 क्रोड के सबसे और लोन लेने के लिए अगया ठीक है यहां फिर यह हो सकता है कि उसका price variation इतना हो गया उसके product में कि जो पहले 10 रुपे का product आता था अब वो 15 रुपे का आने लग गया तो that means उसकी production वहीं के वहीं रही बस product का finished का price बढ़ गया था जिस वज़े से उसका sales आपको बढ ठीक है तो थर्ड सेनेरिव क्या हो सकता है थर्ड सेनेरिव यह हो सकता है कि भाई हमारी सरकार बहुत अच्छी थी उसने electricity का जो है rate कम कर दिया 2022 थे इसमें उन्होंने electricity का खर्चा ही कम कर दिया अगर उन्होंने electricity का खर्चा कम कर दिया तो एक बार तो आप government की कोई notification है उस period की वो चेक कर लिजिए दूसरा आप क्या चेक कर सकते हैं client से आप मई जूम 2021 वाला bill ले लिजिए यानि कि मई 2021 वाला जो की electricity का बिल ले लिजिए तो यूजली जो यह electricity के बिल्स होते हैं इनके अंदर पिछले बारा महीने की unit consumption detail आ रखी होती है कि कितने units बिजली month-wise consumption हो रही है इसमें भी same चीज़ आ रही होगी पिछले बारा महीने की इसमें आ जाएगी आपके पास पिछले साल की इसमें आ जाएगी आपके पास in between इस period की बारा महीने की unit consumption unit consumption यह थोड़ा सा ज्यादा reliable हो जाता है amount के comparison की कमपेरिटिवली कि unit consume कितना हो रहा है कितने unit बिजली के consume हो रहे हैं उससे बिजली का बिल तो different हो गया माल लीजिए उसने rate change हो गया कुछ हो गया बिजली का ठीक है बट unit wise consumption तो change नहीं हो सकती न तो unit wise consumption चेक कर लिजिए एक लिजिए 2022 की लिख लीजिए और चेक कर लीजिए कितने unit बिजली consume हो ही 2021 में कितने unit बिजली consume हो ही 2020 में और आपको अंदाजा लग जाएगा कि उसने कितना मशीनों को चलाया है actual में ठीक है तो बहुत ही important और बहुत ही interesting part है electricity bill का मैं personally बताऊं तो practically आज के date में भी sales वाले एक चीज़ का ध्यान रखिए कई बार आज कल क्या होता है कि जो क्रेडिट कार्ड वाले जो क्रेडिट कार्ड जो इशू होते हैं न क्रेडिट कार्ड के उपर electricity bill अगर आप पे करते हैं electricity bill अपे करते हैं तो आपको कुछ credit card की तरफ से offers वेरा दिये जाते हैं offers, points यह कुछ cashbacks दिये जाते हैं इस तरह के offers आपे तो कई बार ना यह month-wise जो payments है यहाँ पे आपको तो यहाँ पे आपको मिलती ही नहीं है month-wise payments तो उस scenario में आपको कई बार ना यहाँ पे credit card payments मिलेंगी तो पहले तो client से पूछी है कि सरी credit card payments किस चीज़ की हैं तो client आपको usually यह बताएगा कि credit card से कितरू मैं electricity bill की payment करता हूँ क्यूंकि उसमें से मिलको offers वगरा मिलते हैं, points मिलते हैं, cashback मिलते हैं, मिलको थोड़ा सा saving हो जाता है तो फिर वो credit card की payment को आप electricity की bill की payment मालेजिए, genuinely होता है market के अंदर, तो मैंने काफी cases में यह चीज़ देखी है, तो अगर आपको electricity के bill की payments यहां से trace नहीं हो रही हैं, तो please bill की copies जरू लीजिए, bill की copies जरू लीजिए, यह मैं manufacturing concern के case में बात कर रहा हूँ, manufacturing concern के case में यह चेक क अंदर, computers install की हुए हैं, या कुछ, ऐसा कुछ किया हुए, setup अपना, या office building बनाई हुई है, आप check कर सकते हैं, कि भई, office building का bill मतलब in line जा रहा है कि नहीं जा रहा, पता लगे कि उसने office ही पूरे साल बंद कर रखा था, और आपके पास loan के लिए है, तो महीने पहले ही office खु अब देखें, मैं check bouncing की बात कर रहा हूँ, कई बार होता है, RTGS return, कई बार होता है, NEFT return, उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, check bouncing की बात कर रहा हूँ, ये दो तरह के होते हैं, outward check bouncing, inward check bouncing, सबसे खतरना का है, inward check bouncing, outward check bouncing भी concerning होता है, concerning होता है बट फिर भी इसको थोड़ा सा lightly ले लिया जाता है केस की assessment करते समय invert check bouncing तो बहुत ही खतरना होता है यह तो बहुत ही खतरना चीज है पहले तो इनका फरक क्या है एक बार जहाँ से समझेगा इन दोनों का फरक checks की बात हो रही है रिखिये ठीक है मिस्टर ए है कोई मिस्टर ए है वो business करता है garments का garments का business करता है और सारे retail counters पे supply करता है retail counters सारे अपने शेहर के retail counters पे supply करता है माल लिजे उसके पास PCB company की for example octave की company का माल इसके पास आता है और सारे retail counters इसको supply करता है यह पर्चेस करता है ओक्टेव से तो octave को isने पेमेंड करनी है तो octave को यह check issue करता है check issue करता है यह लोग किने इसको payment करते है तो Mr a in से check receive करता है हुआ है तो तो अब Mr. A ने जब Octave को payment करनी है तो Octave क्या करेगा, Octave को इसने चेक दे दिया, तो Octave अपने bank में जाएगा, जो भी Octave का bank होगा, Octave अपने bank में जाएगा, वहाँ पे वो जो drop box होगता है, वहाँ पे Mr. A का check डाल देगा, Mr. A का check drop box में डालाएगा, तो जो वो bank है, वो Mr. A का जो भी bank होगा, उससे communication करेगा, कि भई ऐसे check drop हुआ है, हम clear कर दें check, आपके पास पैसे हैं देने के लिए, तो उनकी confirmation के base पे check clear कर देगा, बट अगर इस banker ने मना कर दिया कि हमारे bank, हमारे खाते में तो Mr. A ने पैसे रखे ही नहीं हुए, पैसे रखे ही नहीं हुए, हमार होते हम check return या check bounce, check return, इस bank ने octave को check बापिस कर दिया, Mr. A का, इसको बहुता है check return, check bounce, कौन सा? inward check bounce, inward check bounce, जो माल खरीद के हमारे पास in आना था, अंदर आना था, परचेस करना था, जो हमने माल, जो माल inward आना था, उसका जो check है, उसका bounce हो गया, यानि कि Mr. A के खाते में पैसे नहीं थे, Mr. A के अकाउंट में पैसे नहीं थे, अब मैं हूँ bank, एकसे बैंक माल दीजिए, अब यही Mr. A, मेरे पास loan के लिए आया, loan application इसे ने मेरे पास लगा दी, loan application मेरे पास लगा दी, और मैंने इसकी bank statement को खोला, और देखा, inward check bouncing charges, inward check bouncing, inward check bouncing, या उसमें कई बार तो होता है कि जैसे 10 लाग का चेक है, तो ऐसे amount आ रही है, 10 लाग, पहले 10 लाग का चेक है इसुगा, फिर साथ ही bounce हो गया, मलब credit कर दिया, यह कई बार सिर्फ charges आ रहे होते हैं, माली जे, inward check charges, 200 रुपे, for example, check bouncing के charges भी लगते हैं, तो एक ही खते में यह भरे पड़े हैं, तो भाई, जो Mr. A, अपने supplier को, जिनसे उसकी रोटी चलती है, जिस कान से, उनको समय पे repayment नहीं कर पा रहा, उनकी payment time पे हो रही है, नहीं हो रही है, उसका ध्यान नहीं रख पा रहा है, तो मेरे को क्या खाग payment करेगा time पे, जिस बंदे के खुद के check clear नहीं हो रहे, उसकी खुद की market reputation क्या होगी, अक्टेव Mr. A के बारे में क्या सोचता होगा, कि क्या निकम्मा बंद है, कि payment इननी time पे कर रहा, कि मेरे पास तो और options है, मैं छोड़ो इसको supply नहीं करूँगा आगे से, कितना बड़ा रिस्क है, अक्टेव मना कर सकता है कि इसके साथ तो मेरे को payment default है, तो जो invert check bouncings है, यानि कि वो check bounce जो हमारे खुद के check bounce है, जो आपका borrower है, जिसमें borrower का fault आपके, वो वाले check bounce invert check bounce है, अब outward check bounce क्या होते हैं, अब Mr. A के point of view से तो यह invert check bounce है, पर अक्टेव के point of view से, अक्टेव को Mr. A से payment मिलनी थी न, अक्टेव ने इसको mall out किया था, जैसे Mr. A ने इनको mall out किया था, और उसी उक्टेव ने Mr. A को mall out किया था, तो Mr. A का जो check bounce हुआ, वो अक्टेव की bank statement में, अब मैं आ गया, अक्टेव की bank statement में, उसमें वो दिखेगा आउटमर्ड चेक बांस उसमें उसकी entry जैसे यहाँ पर पहले 10 लाख debit में आई थी फिर 10 लाख credit में आई इनके यहाँ पर यह ऐसे दिखेगी 10 लाख credit में और 10 लाख debit में यह उल्टा दिखाई देगी entry इनके bank statement में कि पहले 10 लाख credit में आये पर वो cancel होगे क्योंकि check भी bounce हो गया और इनके यहाँ पर outward check charges पढ़े होंगे इनको भी charges पढ़ेंगे इसको भी पढ़ेंगे इनको भी पढ़ेंगे इनको invert पढ़ेंगे इसको outward पढ़ेंगे तो अगर octave वाल आपके पास loan के लिए apply करने के लिए आजाए octave वाल आपके पास आजे loan के लिए apply करने के लिए तो आप क्या बोलेंगे as a banker आप बोलेंगे कि octave वाले promoter को माले जिए Mr. B है promoter उसका आप बोलेंगे कि sir आपका जो customer है Mr. A आप किन बंदों को supply कर रहे है कि आपके बंदों के check ही bounce होई जा रहे है आपकी payments ही safe नहीं है कल को आपकी payments डूप गई Mr. A ने आपकी payments नहीं की अभी उनके checks bounce हो रहे है आपकी payments रुख गई तो आपका तो business ही रुख जाएगा तो फिर आप हमारी payment कैसे करेंगे ठीक है तो ये second risk हो जाता है outward वाले में थोड़ा सा light risk है light risk इसके लिए है क्योंकि इसमें octave की गलती नहीं है इसमें octave की गलती नहीं है गलती किस की थी गलती थी Mr. A की ठीक है तो similarly इसके point वी इससे भी सोच रहे है माली ये जो ही retail वाले बंदे है ये इसको checks से payment कर रहे है checks से payment कर रहे है Mr. A को तो जो ये Mr. A को payments सारी है अगर वो payments इनकी checks की payments bounce हो रही है तो हो सकता है कि कलको ये बंदे सारे tight हालत वाले हो tight position में हो tight position में हो तो A को कलको risk है कि इनकी payments अगर नहीं आई तो यह फस सकता है clear थोड़ा सा मैं और simple शब्दों में बोल दूँगा इस चीज को जो outward check bounce है और एक inward check bounce है इसमें on खुद का check जो है bounce हो रहा है यानकी on mistake है यानकी own financial crunch है अगर यह ज़ादा हो रहे हैं तो ठीक है इसमें दूसरे बंदे का check bounce हुआ है ठीक है दूसरे की mistake है दूसरे का financial crunch है दूसरे को दूसरा बंदा financially tight हालत में है जिसकी वज़े से उसका check bounce हुआ है तो octave के लिए Mr.A का check bounce हुआ है तो octave के लिए यह outward check bounce है क्योंकि Mr.A की गलती थी और Mr.A का जो check bounce था वो Mr.A के लिए inward check bounce था ठीक है तो इस तरह से इसको दूसरे करणे कर दोनों चीज़ों को ठीक है तो इसमें flower check में less riskier है riskier है तो दीक है riskier है very k pap यह जादा riskier है ठीक है यह less riskier है यह जादा riskier prettier है कई पर क्या होता है कि आज हम मालीजिए लुुभियाना में बैठे हैं लुधियाना में बैठे हैं तो मेरा distribution का काम है किसी भी product का लगा लिजिए और मेरा जगा जगा पर माल जाता है हजारों villages आसपास के कजबों, villages में, small towns में मेरा माल जाता है छोटे-छोटे retail counters पर अब usually उन लोगों को ना banking habits नहीं होती जो अभी small towns में लोग हैं वो develop हो रहे हैं banking habits को लेके पर banking habits उसकरां से नहीं होती कि वो एक discipline maintain करें कि वो एक discipline maintain कर पाएं इसकरां कि उनकी habits नहीं होती banking की तो usually वो checks जो देते हैं तो कई बार उनके accountants भी part-time accountant होते हैं पार-time accountant होते हैं कोई जाड़ा हिसाब किताब भी नहीं लगाने वाला ही नहीं होता कई बार तो owner खुद दी हिसाब किताब लेगा रहा होता है सारा ठीक है तो उनको banking habits ना होने की वज़े से ही उनके checks bounce होते रहते हैं तो इनको जो वो payments करते हैं checks के through तो माली जी इस distributor ने ही आपके पास loan के लिए apply गिया था तो इसमें कईबर outward check bounce जो होते हैं वो भरे पड़े होते हैं फुल भरे पड़े होते हैं outward check bounce इन लोगों के क्योंकि इनको banking habits नहीं है और ये time पे balance maintain नहीं करते हैं तो इसकी विरे से इनका check bounce हो जाता है ठीक है पर इस इस case में payment का risk lower side पे होता है lower side पे bad bad debts का risk lower side पे होता है कि ये payment आपकी मार लेंगे इस तरह से नहीं होता है इनका risk तो इस क्रेडिट में क्या करना चाहिए होता है आपको जब मैं आपको next lecture में churning वाला credit submission वाला topic समझाओंगा उसमें आप detail में समझेगा कि अगर आपकी सारी check bounces की entries हटाने के बाद आपकी जो net credit submissions है वो आपकी in line with sales आ रही है then you are safe मतलग फिर भी ये proof हो गया क्यूंकि इस सेनेरियो में आपका जो ये distributor है जिसने आपके पास loan के लिए apply किया वो ये बोलता कि sir इसका check bounce हो गया ता पर बाद में इसने में को cash जमा करा के या RTGS करके या NEFT क रखके मिले को payment कर दिया ठीक है तो उस सेनेरियो में आपको इस सीज को bank statement से टैली कर सकते हैं बट वो आपको next lecture में समय लगेगा अभी उसके उपर आपको जोर मत लगाई है ठीक है तो on check mouse में आपको ये check करना पढ़ेगा कि credit submissions credit submissions post excluding these checks should be in line with sales ठीक है अब इस चीज के उपर आप जोर मत दीजीगा ये next lecture बहुत detailed lecture होगा इस चीज के उपर बेगी एगंटे से जादा का lecture होगा next ठीक है पर्सेंटेज check bouncing आप जुरूर check कीजिए कई पर क्या होता है कि आपका बंदा जो आपका borrow रहा उसको सारी payments check के दुरू ही आती है अब माल ये उसको 1000 check का है पिछले एक साल की banking आपने देखी 1000 check का है अब 1000 में से 20 check bounce होगे आप बोलेंगे हो भी 20 check bounce होगे 20 check bounce होगे बहुत जादा check bounce होगे पर भई 20 कितने परसेंट बना 1000 का 20 कितने परसेंट बना सिर्फ 2% फाली 2% 98% check आपके clear हो रहे हैं सिर्फ 2% check bounce होगे तो इस percentage के साब से भी आप जज कीजिए को similarly जो invert check bounce है इसमें भी आप percentage check कीजिए कि जो आपने check issue कीए है अगर माली जी आपके 20 check आपके bounce होए हजार check issue कीए थे तो सिर्फ 2% भी bounce होए 98% तो आपके clear है ना तो कई बर हो जाता है communication gap यह बिसनस कर रहे है ठीक है कई बर ऊपर नीचे हो जाता है मैं इधर चला गया उदर चला गया कुछ काम पढ़ गया नहीं धियान दिया गया उसने check लगा दिया बंदेर सामने से check लगाने से पहले मेरे से बात नहीं की कुछ भी हो सकता है या मेरी चेक आप का बाउंस हुआ जो चेक मैं अब इनवर्ड की बात कर रहा हूं आउटवर्ड का मैंने खतम कर दिया आउटवर्ड की उपर और कुछ नहीं है क्योंकि इनवर्ड जादा सीरियस मैटर है तो इसके उपर मैं बात कर रहा हूं कि एक तो प्रसेंटेज वाइस चेक कर मालीजे कि जितने चेक आपने इशूड हैं इशूड चेक उसके उपर कितनी परसेंटेज है बाउंसिंग जो है वो जो हुई है मालीजे फरस्ट माई को बाउंस हुआ चेक जो उसने मालीजे एबेसी लिम्टेड को देना था मालीजे लाग रुपे का वो फरस्ट माई को ऑब चेक कीजिक यह पेमिंट क्लीयर कम हुई, एक त्रीक को थो बाँस हो गया पर इसके यह पेमिंट क्लीयर कम कि, कई बर क्या होता है कि एक तारीक को अब मैं समझाता हूं इसको डिटेल में, इन वर चेक्स की अब कई पर क्या होता है कि आज सुबह मौर्ट जब चेक्स लगते हैं न जब चेक्स अब मैं इसको ऐसे जुझाता हूं आपको अब जैसे मिस्टर बी है यह मिस्टर ए है यह मिस्टर बी का बैंक है यह मिस्टर ए का बैंक है ठीक है जी तो मिस्टर ए ने मिस्टर बी को बी से माल परचेस किया उसने इसको चेक दे दिया ठीक है Mr. B अपने bank के पास गया और drop box में check डाला है तो इसने इसके साथ communicate किया Mr. A के bank के साथ कि एक check का आया है हमारे पास collection के लिए जो Mr. A का check है यह account number है तो हमें इसकी payment कर दीजिए तो जब यह माल लिजिए communication जो है तो अब जैसे माल लिजिए 30th April को 30th April को यह check यहाँ पर lodge हो गया इस bank के system में तो यह bank का जो भी software होगा जो भी software होगा क्योंकि यह online operation तो जो भी software होगा उसके अंदर reflect हो जाएगा उसके अंदर 30th April को reflect हो जाएगा कि यह check लगे हुए है यह check आया है payment के लिए मालेजिए यह लाग रुपे का check था यह लाग रुपे का check payment के लिए आया है तो इसकी payment करनी है तो जब bank वाले सुबा सुबा आएंगे next morning फस्ट मही को जब bank वाले अपने office में आएंगे तो जो private sector bank का है प्राइविट सेक्टर bank का है तो वो क्या करते हैं कि जैसे checks उन्होंने देख लिए कि लाग रुपे का check का आया हुआ है payment के लिए Mr. A के खाते से तो वो देख रहेते हैं कि Mr. A के खाते में कितना balance है अब माली जीए 50,000 का balance है तो वो Mr. A को phone कर देते हैं कि Sir आपका लाख रुपे का चेक का है 50,000 का balance है क्या करें Mr. A बोलता है क्या हो गया bouncing आती है नहीं अब कई make क्या करते हैं मैं नाम देना को चापका कछ करते हैं वो क्या करते हैं पहले तो ये check को bounce कर देंगे सुबह सुबह आएंगे 9 बजए सुबह सुबह लगा हुए पहले bounce करा दिया bounce कर दिया enter into account में आगई एसे कर के एंट्रिं निरेशन भी आगी, फिर मिस्टर A को फोन कर दिया, कि सर ऐसे करके चेक आया था, तो मिस्टर A ने उसी तारीक को, फस्ट मही को ही, पचास अजार पे जमा करा दिया, जो बैलेंस बचता था, तो उन्हें ने फस्ट को ही, उसकी क्लियरंस कर दी, लाक रुपे की, तो आप उसको चेक बाउंसिंग नहीं मनेगी, ये अक्रोस बैंकिंग सेक्टर ऐसा ही मना ज़ता था, पर इसमें कई जो दिगज हैं बैंकिंग सेक्टर के, वो कहते हैं कि ये भी चेक बाउंसिंग ही है, भई उस बंदे के k ekaउंड मेंस तो था नहीं, सुपवा दि नो हुआ चाहिए वो सेम ड़ी हो गया बट बैलंस तो फा नहीं है बंदे के पास इनिशली जब वो एड़ा इंसेप्शन जब चेक प्रेजेंट हुआ उसके पास बैलेंस नहीं था तो आइडली यह बाउंसिंग ही है बट हम बैनिफिट ऑफ दाउट जो है कस्टमर को देते हैं बैंकिंग में प्रैक्टिकली देते हैं हर एक बैंक देता है तो अगर वह सेम डे कलियर हो रहा है तो वी डॉंट कंसीडर इट एज चेक बाउंस तो जो आपके यह बीस चेक है ना बीस चेक जो बाउंस हुए है उसमें जो सेम डे कलियर हो गये ना उनको काउंट मत ठीक है दूसरा कई वर क्या होता है कि जो आकर check bounce हुआ है वो other reasons की वज़े से हुआ है other reasons signature not clear signature not clear account number incorrect check पे account number incorrect डल लाए check stale stale check है पराणा हो चुक है ठीक है amount amount जो words में रिटन है और amount जो number में रिटन है उनमें फर्क है difference है ठीक है यह present clear नहीं हुआ यहां कई वर लिखोता है present with document तो मतलब जो check bounce है यह outward के लिए भी अप्लिके बेल है सेम चीज़ इनवाड के लिए भी आउट भी आट भी लिए मतलब यह जो चेक बांसिंग होई है यह किसी financial reason की वज़े से नहीं हुए मतलब यह जो bouncing हुई है यह उस वज़े से नहीं हुई कि उसके खाते में balance नहीं था कि खाते में balance ना होने की वज़े से वज़े से bouncing नहीं हुई तो इन checks को भी हम bounce नहीं मानते इन checks को भी हम कुछ भी नहीं मानते इनको ignore कर लेते हैं तो आपके जो यह 20 checks हैं इनमें जो यह checks other reasons की वज़े से यानि कि technical reason की वज़े से bounce हुए है उनको इस 20 की ratio में include मत कीजिएगा जर्प और सिर्फ जो financial reason की वज़े से bounce हुए है कि खाते में balance नहीं था जाए आपके खाते में balance नहीं था invert check के case में या आपके customer के खाते में balance नहीं था आउट बर check के case में तो इसी में ही बात करते हैं कि same day clear वाली तो आप जो balance check है जो same day clear नहीं हुए same day clear नहीं हुए तो किरपय अगरके आप इस सीज के check जरूर कीजिए कि वो clear हुए कब है clear कब हुए है अगर तो वो 2-3 दिन में clear हो रहे है 2-3 दिन में 7 days में clear हो रहे है तो आप एक justification लिख सकते हैं पर provided ये नहों कि आपके वो checks हों ही बहुत ज़्यादा ठीक है तो अगर आप मैं usually मानता हूँ कि जो outward और जो inward check bounce है अगर वो दोख पर up to 2% है up to 2% है चाए वो outward है चाए inward है outward check में up to 2% of total checks received inward के case में up to 2% of total checks issued 2% तक है तो इतना ज़्यादा hard matter नहीं है थीक है इतना ज़्यादा hard matter नहीं है तो within that 2% आप justification लिखिए कि check कब bounce हुआ और कब clear हुआ अगर आपको सारे checks की detail नहीं मिल रही मान लीजे 20 में से आपको 10-12 की भी मिल जाए ये 10-12 4-5 दिन में हफते में clear हो गए थे bank statement में मिल जाए तो आप जरूर लिखिए अपने note में अपनी recommendation में जरूर लिखिए कि ये story है उसकी ठीक है पर अगर बहुत ज़्यादा check bonds हो रहे है 5-7% 8% check bonds हो रहे हैं और वो भी आपके जो check bonds है वो same day clear नहीं हो रहे है या technical reason नहीं है financial reason की विज़े से चाहे हो next day clear हो गए हो पर वो आपके लिए serious concern है serious concern है वो आपके लिए last point आज की topic का RTGS और NEFT return भई इनका क्या करेंगे भई आपको भी पता है अगर कई बार RTGS return हो जाती है NEFT return हो जाती है कि IMPs return हो जाती है ठीक है तो क्या यह दिक्कत वाली बात है नहीं बिल्कुल भी नहीं अब आप आप एक कांद कीजिए का खुद दी आप अपना saving count खोलिए गा saving count खोलिए गा जिसमें आपका मानेजिए दो लापर पर बैलेंस है दो लापर पर बैलेंस पड़ा है कभी भी नहीं होगी क्योंकि आपको सामने से मेसेज आज़ा कि आपका दो लापर पर बैलेंस है ठीक है तो इनको आप bouncing मत ट्रीड कीजिए क्योंकि यह तो बंदे की बेवकुफी थी जिसने वह बुक कराने की कोशिश की आपके अकाउंट में उसको सामने से ही दिख जाता है कि बैलेंस था नहीं ठीक है तो इनको हम नहीं मानते ठीक है सिर्फ चेक्स की बात करते हैं तो बैंकिंग के अनेलसिस को बहुत ही ध्यान से समझेगा यह रीड की हटी है बलट है किसी भी अनर्राइटिंग का इससे आपको क्लाइंट की एक्चुल वर्थ पता चलती है उसके फैनेशल से जितने मर्जी और सजावट वाले हों वह कौन सा सब् वह फेक बैलेंशीट थी जो बात में नोटिस निकला था ठीक है न तो बैलेंशीट को छोड़िए बैंक स्टेट्मेंट को पकड़िए तो बैंक स्टेट्मेंट में में केस में बहुत जादा इंपोर्टन है तो इसके उपर मैं काफी वीडियो बनाऊंगा तो बने लिए इसके साथ और इंडेफ्ट समझी जो भी क्वेरी है उनको कमेंटर बॉक्स में ज़रूर डालिएगा तो आपको नेक्स लेक्शन में मिनुगा गुडबाई फर नौ गाइस थैंक यू